मुंबई में विश्व मानवा धिकार दिवस मनाया गया मुंबई उपनगर अंधेरी पश्चिम भवन्स कालेज में मानवा धिकार आपात कालीन सामाजिक हेर पलाइन्स नामक संस्था की तरफ से विश्व मानवा धिकार दिवस धूमधाम से मनाया गया इस अवसर पर संस्था के संस्थापक दुर्गा प्रसाद तिवारी, राष्ट्री अध्यक्ष सुमित तिवारी, महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर प्रमोर सिंग, मुंबई प्रदेश अध्यक्ष बन्ष बहादूर जायस्वार, महिला जिला अध्यक्षा श् पर्बोज जी बहुत अच्छे इंसान है, सब पार्टी को जितने करे करते हैं, सब को लेके आगे पढ़ना चाहते हैं, बहुत की सम्दूर नहीं कर पाई, जितना हो सकता है, किये हैं? पर्बोज जी मानव विश्य दिवस अब कितने साल से मना रहे हैं? मानव विश्य दिवस तो 1948 से 20 में मना आ जाता है, लेकिन लगभग 10 साल से मैं एक्टिव हूँ, और हर साल 10 दिसंबर को मानव विश्य दिवस में महरासिकंदर में मनाता हूं, यह कारेंटम रखता हूं, और हम लोग सब मिलकर के जितने कारे करता हैं, सब लोग मिलकर के मनाते हुए अशर अभी जिस तरीके से आज का ये प्रोग्राम हम लोगों ने आयो जित किया बहुत कम समय के अंदर सभी लोगों को हम ने निमन पन्वेजा और सब सच्ची बाती है कि मानौवधिकार के खुद महारास प्रेसिडेंट, हमारे बमूझसाहब, हमारे जैस्वार साथ और हमारे वरेस जतने भी होगें, अशर जितने भी हमारे कारे करता हैं, ये सबान, यानि इतने कम समेंगें अंदर यहां दोगों काव पस्तित होना इस बात की गवाही देता है कि मानौ अदिकार आज भी पूरी तरीके से जिन्दा है और हम लोग इसको जिन्दा रखने के लिए हर दम इसी तरीके से प्रमुच साथ के साथ पूर करके चलते रहेंगे और इस म करता है